पौराणिक काल के दस प्रमुख दैत्यों का परिचय, आतंक, वरदान और अंत। नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Nabh Arsh Gyan Kunj चैनल पर। आज हम आपको पौराणिक काल के दस प्रमुख दैत्यों की कहानी सुनाने जा रहे हैं, जिनका आतंक, वरदान और अंत भारतीय इतिहास और कथाओं में अमर है। ये दैत्य सिर्फ अपनी शक्ति के लिए नहीं, बल्कि उनके अंत के तरीके के लिए भी जाने जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं इनकी रहस्यमयी और रोमांचक गाथा। एक, हिरण्यकश्यप। हिरण्यकश्यप एक ऐसा असुर था जिसने ब्रह्मा से अमरता का वरदान प्राप्त किया था। उसने अपने अहंकार में खुद को भगवान मान लिया और देवताओं को चुनौती देना शुरू कर दिया। उसने अपने ही पुत्र प्रह्लाद को भी इसलिए दंडित किया क्योंकि वह भगवान विष्णु का भक्त था। हिरण्यकश्यप ने समस्त प्रजा पर विष्णु भक्ति का निषेध कर दिया था और जो कोई भी भगवान विष्णु की पूजा करता उसे कड़ी सजा दी जाती। भगवान विष्णु ने नरसिंह अवतार धारण कर हिरण्यकश्यप को शाम के समय चौखट पर, न धरती पर न आकाश में, अपने नाखूनों से चीरकर उसका अंत किया। इस तरह हिरण्यकश्यप का अंत उसके वरदान की शर्तों के भीतर रहते हुए ही हुआ। दो, रावण। रावण लंका का महापराक्रमी राजा, जो शिव का परम भक्त और महाज्ञानी था, उसकी बुद्धि उसके अहंकार से ग्रसित हो गई थी। उसने माता सीता का अपहरण किया और भगवान राम के विरुद्ध युद्ध छेड़ दिया। रावण ने अपनी शक्ति के बल पर देवताओं तक को अपने अधीन कर लिया और संसार पर अपना प्रभुत्व स्थापित किया। रावण का अंत तब हुआ जब भगवान राम ने धर्म और सत्य की रक्षा के लिए लंका पर चढ़ाई की। राम ने अग्निबाण से रावण का वध किया, जिससे उसके दस सिर हमेशा के लिए मौन हो गए। उसकी मृत्यु के साथ अधर्म का अंत हुआ और धर्म की विजय हुई। तीन, महिषासुर। महिषासुर को यह वरदान प्राप्त था कि उसे कोई पुरुष नहीं मार सकता। इस वरदान के बल पर उसने देवताओं को युद्ध में परास्त कर स्वर्ग पर कब्जा कर लिया। महिषासुर ने देवताओं को धरती पर भटकने को मजबूर कर दिया। उसका आतंक ऐसा था कि देवता भी उससे डरते थे और उसके खिलाफ कुछ करने में असमर्थ थे। जब महिषासुर का अत्याचार बढ़ गया, तब देवताओं ने देवी दुर्गा की आराधना की। देवी ने महिषासुर को युद्ध में परास्त किया और उसे मार गिराया। महिषासुर के अंत से यह सिद्ध हो गया कि चाहे कोई कितना भी शक्तिशाली क्यों न हो, बुराई का अंत निश्चित है। चार, तारकासुर। तारकासुर को यह वरदान प्राप्त था कि उसे केवल शिव के पुत्र द्वारा मारा जा सकता है। ये जानते हुए कि शिव का कोई पुत्र नहीं है, उसने देवताओं पर आक्रमण कर दिया और तीनों लोकों में आतंक फैलाया। उसकी शक्ति इतनी थी कि देवता भी उसे पराजित नहीं कर पाए। शिव पार्वती के पुत्र कार्तिकेय ने जन्म लेकर तारकासुर को युद्ध में परास्त किया। तारकासुर का अंत कार्तिकेय के शक्तिशाली भाले से हुआ, जिससे देवताओं ने राहत की सांस ली और स्वर्ग में पुनः शांति स्थापित हुई। पांच, वृत्तासुर। वृत्तासुर असुरों का महान योद्धा था जिसने अपनी शक्ति और तपस्या के बल पर इंद्र को पराजित कर स्वर्ग पर कब्जा कर लिया। वह देवताओं और ऋषियों को अपनी शक्ति से धमकाता था, जिससे सारे लोग त्रस्त थे। उसकी शक्ति के सामने सभी देवता असहाय हो गए थे। भगवान इंद्र ने भगवान विष्णु के निर्देश पर वज्र अस्त्र का निर्माण किया और उससे वृत्तासुर का वध किया।
वृत्तासुर के वध के बाद देवताओं ने पुनः स्वर्ग पर अधिकार कर लिया। छह शुंभ निशुंभ। शुंभ और निशुंभ दो भाई अपनी तपस्या से असीम शक्ति प्राप्त कर चुके थे। उन्होंने देवताओं पर हमला कर स्वर्ग का अधिकार ले लिया था। दोनों ने मिलकर देवताओं को निर्वासित कर दिया और उनके आतंक से कोई भी लोक सुरक्षित नहीं था। देवी दुर्गा ने अनेक रूपों में प्रकट होकर इन दोनों दैत्यों से युद्ध किया और अंततः उन्हें परास्त किया। उनका अंत देवी के त्रिशूल और तलवार से हुआ, जिससे फिर से स्वर्ग में शांति स्थापित हुई। सात बाणासुर। बाणासुर शिव का परम भक्त था और उसे हजारों भुजाओं का वरदान प्राप्त था। उसने अपनी शक्ति के घमंड में स्वर्ग और धरती के कई योद्धाओं को परास्त किया और अपने साम्राज्य का विस्तार किया। उसका आतंक इतना था कि उसकी शक्ति के सामने कोई खड़ा नहीं हो पाता था। भगवान कृष्ण ने बाणासुर की चुनौती को स्वीकार किया और उससे भीषण युद्ध किया। अंततः कृष्ण ने उसकी हजारों भुजाओं को काटकर उसे परास्त किया, लेकिन शिवजी के अनुरोध पर उसे जीवनदान दिया। आठ कालनेमि। कालनेमि एक अत्यंत धूर्त और शक्तिशाली असुर था। रावण ने उसे हनुमान का मार्ग रोकने और भगवान राम की योजना को विफल करने के लिए भेजा। कालनेमि ने माया के सहारे हनुमान को धोखा देने का प्रयास किया और उसकी योजनाएं घातक साबित हो सकती थीं। हनुमान जी ने कालनेमि की माया को भेद कर उसका वध किया और रावण की योजना विफल कर दी। कालनेमि का अंत हनुमान की अपार शक्ति और भक्ति के बल पर हुआ। नौ अंधकासुर। अंधकासुर को भगवान शिव से वरदान मिला था कि उसे केवल शिव के पुत्र द्वारा ही मारा जा सकता है। उसने धरती और स्वर्ग दोनों पर आक्रमण कर विनाश फैलाया। उसका आतंक ऐसा था कि उसने भगवान शिव और पार्वती पर भी अपना प्रभुत्व जताने का प्रयास किया। जब अंधकासुर ने पार्वती जी पर बुरी दृष्टि डाली, तब भगवान शिव ने स्वयं उसका अंत किया। शिव ने त्रिशूल से अंधकासुर का वध किया और उसके अत्याचार का अंत कर दिया। दस केसी राक्षस। केसी राक्षस को यह वरदान था कि उसे साधारण व्यक्ति नहीं मार सकता। वह घोड़े के रूप में गोकुल में तबाही मचाने आया और वहां के निवासियों को डराने लगा। उसकी गति और शक्ति इतनी प्रचंड थी कि उसे रोकना असंभव लग रहा था। भगवान कृष्ण ने अपने बाल रूप में ही किसी राक्षस का सामना किया और उसे अपने मुंह से मारकर धरती पर गिरा दिया। इस प्रकार कृष्ण ने उसके आतंक का अंत किया। रक्तबीज। और सबसे अंत में बात करते हैं एक ऐसे असुर के विषय में जो एक नहीं अनगिनत था। रक्तबीज पौराणिक कथाओं में एक अत्यंत शक्तिशाली और खतरनाक असुर था, जिसका नाम ही उसकी अद्भुत शक्ति को परिभाषित करता है। उसका नाम रक्तबीज इसलिए पड़ा क्योंकि उसे यह वरदान प्राप्त था कि जब भी उसका खून धरती पर गिरेगा, उससे एक नया रक्तबीज उत्पन्न हो जाएगा। यह असुर देवताओं के लिए एक बड़ा संकट बन गया था, क्योंकि उसे मारना असंभव प्रतीत हो रहा था। जब भी कोई योद्धा उसे घायल करता और उसका खून धरती पर गिरता, उसकी जगह कई नए रक्तबीज पैदा हो जाते थे।
रक्तबीज का आतंक इतना भयावह था कि उसने देवताओं की सेना को कई बार पराजित कर दिया। हर बार जब उसे मारने की कोशिश की जाती तो उसके खून से और असुर उत्पन्न हो जाते। उसकी इस विशेष शक्ति ने युद्ध के मैदान में ऐसी स्थिति पैदा कर दी थी कि जो भी उससे लड़ता, उसे दुगनी सेना का सामना करना पड़ता। उसका ये गुण उसे एक अजेय योद्धा बना चुका था, जिससे देवता बेहद चिंतित हो गए थे। रक्तबीज का अंत देवी दुर्गा के क्रोध अवतार तारांकन मां काली तारांकन के हाथों हुआ। जब देवी दुर्गा ने रक्तबीज के आतंक को समाप्त करने का निश्चय किया तो उन्होंने मां काली को युद्ध में बुलाया। मां काली ने अपनी अपार शक्ति से रक्तबीज को हराने का अनोखा उपाय निकाला। उन्होंने रक्तबीज के शरीर से गिरने वाले हर रक्त की बूंद को अपनी जीभ से पी लिया, जिससे उसके खून की एक भी बूंद धरती पर नहीं गिरी और नए रक्तबीज उत्पन्न नहीं हो सके। अंततः मां काली ने रक्तबीज का संहार कर दिया, जिससे देवताओं और मानवों को उसके आतंक से मुक्ति मिली। तो दोस्तों, ये थी पौराणिक काल की दस प्रमुख दैत्यों की कहानियां। ये दैत्यों के आतंक और उनके अंत की गाथाएं हमें ये पौराणिक काल के दस प्रमुख दैत्य।